हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि UP B.Ed ENTRANCE EXAM 2022 का ऑनलाइन फॉर्म 15 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है और जुलाई के फर्स्ट वीक में इसका एग्ज़ाम होगा। 1 या 7 जुलाई को इसका एग्ज़ाम होगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि जब फॉर्म इसका भरा जाएगा तो फॉर्म भरने में क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो आप लोग भी बनवा लीजिए। जैसे जिनका डॉक्यूमेंट्स नहीं बना है तो वो लोग भी बनवा ले। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको यूपी से बीएड करना है 2022 में तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। अगर आपके मन में कुछ बीएड से संबंधित डाउट हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और साथ ही मैं आपको बता दूं, UP B.ED ENTRANCE EXAM 2022 के लिए हमारे चैनल पे फ्री में क्लासेस चलती हैं। यहाँ पे आप लोग क्लासेस का टाइमिंग देख सकते हैं। 9:30 बजे Hindi लैंग्वेज की क्लास होती है, एक पैंतालीस पे जीके प्लस करंट अफेयर की होती है, 5:45 वाली क्लास 7:30 बजे होती है, जो कि आज क्लास नहीं होगी, केवल न्यूज की ही वीडियोस आएंगी। ये भी ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे लोगों का फॉर्म छूट जाता है इन्हीं डॉक्यूमेंट्स की वजह से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, टाइम से क्लास देख लिया करें, बाद में भी आप लोग रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं। और साथ ही अगर आपको UP B.ED ENTRANCE EXAM 2022 के लिए गाइड या प्रैक्टिस सेट की बुक लेनी है तो आप लोग चक्षु पब्लिकेशन की बुक से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ले सकते हैं। आप लोग इस बुक को पूरा सिलेबस इस बुक में कवर कर किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं KALA VARG की ये प्रैक्टिस सेट की बुक है। अभी मैं आपको गाइड बुक भी दिखाऊंगा। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको उनतालीस से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, 5 ऑल पेपर 2017 से 21 तक की आपको देखने को मिलेंगे, 15 प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेंगे। यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। दोनों पुस्तकें आपको हर मार्केट हर जगह आसानी से मिल जाएगी। ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो को Description बॉक्स में जाइए, वहाँ पे लिंक मैं दे दिया हूँ, तो आप लोग इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। इसकी विषय सूची आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक है। यहाँ पे देख सकते हैं 2021 का यहाँ पे पेपर लगाया गया है। प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको सॉल्व करना है, इसे आपको पता चलता है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ें आपको देखनी है। यहाँ पे इसकी आंसर की देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए हर क्वेश्चन का सोल्यूशन, एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको इस बुक में देखने को मिलेगा। और साथ ही यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इनकी गाइड बुक है, इसमें आपको 2700 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोनों पुस्तकें की लिंक वीडियो को Description बॉक्स में दे दिया हूँ, ले सकते हैं, ठीक है, गाइड बुक है। और इस बार भी बीएड जो है 2 वर्ष का ही होगा, 2 वर्ष का होगा। अभी ना 1 साल बीएड ना 4 साल के बीएड के बारे में कुछ भी जिक्र नहीं किया गया, तो इसका मतलब यही है कि इस बार भी केवल 2 वर्ष का ही बीएड होगा। तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए एक पर्सनल मोबाइल नंबर, ओके। ये मोबाइल नंबर तब तक आपका ऑन होना चाहिए तब तक आपका फाइनली एडमिशन नहीं हो जाता है, क्योंकि फिर जैसे जो लोग इसमें फॉर्म भरने में दूसरा नंबर दे देते हैं, बाद में खो जाता है, एग्ज़ाम देने जाते हैं खो जाता है, ठीक है, फिर बाद में उनको काउंसलिंग में दिक्कत होती है, क्योंकि जब आप लोग काउंसलिंग करवाएंगे ना तो उसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है। तो मोबाइल नंबर ऐसा दीजिएगा जो हमेशा चालू रहे, ठीक है, क्योंकि बाद में आपको काउंसलिंग में दिक्कत ना हो। और एक ईमेल आईडी आपके पास होनी चाहिए, पर्सनल ईमेल आईडी जिसका पासवर्ड वगैरह आपको याद हो, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आप लोग करिएगा, क्योंकि बाद में फिर लोग पछताते हैं, काउंसलिंग उनकी नहीं हो पाती है, एग्जाम निकल जाता है। तो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपके पास होनी चाहिए जिसका पासवर्ड याद होना चाहिए ईमेल आईडी का। और अपनी डेट ऑफ बर्थ आप लोग वही डालिएगा जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट में है, क्योंकि कई सारे लोगों का जो है गलत होता है, उनका ग्रेजुएशन में कुछ और है, इंटर में कुछ और है, तो हाई स्कूल के बेस से आप लोग जो है फॉर्म को फिलअप करिएगा, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। और जैसे आपका फॉर्म भर जाता है, कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, तो जैसे फॉर्म आज भरें आता आप, आप लोग, तो चार दिन का समय आप लोगों को दिया जाता है करेक्शन का, तो आप लोग करेक्शन भी कर सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है। करेक्शन जैसे किसमें किसमें किया जा सकता है, विषय वर्ग में किया जा सकता है, लिंग में किया जा सकता है, भारांक में किया जा सकता है, परीक्षा केंद्र में किया जा सकता है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। जैसे अगर आप लोग बीए किए हैं तो आप लोग आर्ट साइड में आएंगे और कैफ़े वाले करते क्या है कि साइंस जल्दबाजी में भर देते हैं, तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है, नहीं तो ये अगर आप लोग नहीं चेंज करवा पाए तो जैसे आपका आर्ट है, गलती से साइंस हो गया तो साइंस के ही वहाँ पे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होंगे, साइंस का ही जो है वहाँ पे चेक होगा कॉपी। तो ये बहुत ही अच्छे से इसको ध्यान करके जो है भरिएगा, ठीक है। एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा, प्रिंट निकलवा के जब फॉर्म भरिएगा आप लोग, ये विषय वर्ग आप लोग ध्यान दीजिएगा और मेल फीमेल ध्यान दीजिएगा, ठीक है। भारांक, जैसे जो लोग जिनके पास सर्टिफिकेट वगैरह है स्पोर्ट का, जो लोग जैसे ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगाना चाहते हैं, ठीक है, जो विकलांग हैं, ठीक है, तो उनका सर्टिफिकेट होता है भारांक लेने के लिए, छूट मिलती है, तो वो लोग भी अपना अच्छा से जो है सर्टिफिकेट लगवाएंगे, ठीक है। फ़ीस के बारे में आप सभी लोगों को पता ही चल गया कि इस बार फ़ीस जो है कम कर दी गई थोड़ा, एक हज़ार जनरल ओबीसी के लिए है एंड एससी एसटी के लिए जो है इसमें पाँच सौ रुपये फ़ीस कर दी गई है। और अदर स्टेट वालों के लिए एक हज़ार ही फ़ीस है, क्योंकि अदर स्टेट के लोग जनरल में आते हैं तो एक हज़ार फ़ीस उनकी होगी। सबसे पहले फॉर्म भरने में आपसे अभ्यर्थी का नाम मांगा जाएगा, उसके बाद पिता का नाम, उसके बाद माता का नाम, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। जन्मतिथि आप लोग हाई स्कूल की मार्कशीट में जो आपकी है वही को भरिएगा। उसके बाद ईमेल आईडी आपके पास होनी चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं, मोबाइल नंबर, यहाँ पे जेंडर, राष्ट्रीयता आपकी जो भी हो। यहाँ पे जो सबसे इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे जो लोग ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो उनका जाति प्रमाण पत्र बना होना चाहिए। अगर आपका एक साल पुराना भी है तब भी आप लोग भर सकते हैं, ठीक है, उससे आप लोग कोई दिक्कत नहीं होती है। जाति तो लाइफ टाइम का होता है, बट यहाँ पे देखिए जो है 2021 का फॉर्म था तो यहाँ पे 2018 या उससे के बाद का यहाँ पे मांगा गया था। और ओबीसी वालों का यहाँ पे जो है इनकम सर्टिफिकेट यानी कि आय प्रमाण पत्र भी मांगा गया था। यहाँ पे देख सकते हैं पिछड़ा वर्ग ओबीसी के अभ्यर्थियों को 1 जुलाई 2020 या उसके बाद का आय प्रमाण पत्र भी जो है अपलोड करना होगा। आय भी मांगा गया था केवल ओबीसी वालों का। तो अगर आप लोग आय नहीं बनवाएं तो आय बनवा लीजिएगा, स्कॉलरशिप में तो आपका काम ही देगा। आय जाति आप लोग दोनों बनवा लीजिए।
और जो लोग जैसे दृष्टिबाधित श्रेणी में आते हैं तो वो यस करके अपना प्रमाण पत्र अपलोड ज़रूर करेंगे उसमें, ठीक है। वैवाहिक स्थिति अपना जो है उसमें देना पड़ेगा, पत्र व्यवहार का अपना पूरा पता देना होगा, पिन कोड सभी को देना होगा। उसके बाद फ़ोटो पहचान एक जो है अपनी आईडी देना होगा, जिसमें आप लोग driving licence, voter ID, Aadhaar card दे सकते हैं। और फ़ोटो व हस्ताक्षर लगेगी अभ्यर्थी की, ठीक है, वो चीज़ें हो जाएंगी। हाई स्कूल की मार्कशीट लगेगी। अगर आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है, कोई भी मार्कशीट हाई स्कूल, इंटर, स्नातक की नहीं है, तो आप लोग उसकी जैसे फ़ोटो कॉपी आपके पास है तब तब भी आप लोग उसे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। इंटर, हाई स्कूल और ग्रेजुएशन की भी आप लोग ऐसे ही लगा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को जैसे फाइनल हुआ है उन लोगों की ओरिजिनल मार्कशीट नहीं आती है, तो वो लोग नेट वाली से भी काम चला सकते हैं। बाद में फिर काउंसलिंग में आपका आ जाना चाहिए, ठीक है। हालांकि उसमें भी एडमिशन हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। ओरिजिनल मार्कशीट तो कभी मांगी नहीं जाती है। और जो लोग जैसे जिनका अपेयरिंग है तो वो लोग सेकेंड ईयर की मार्कशीट अपलोड कर, अपलोड करेंगे ग्रेजुएशन की, ठीक है। और हाँ, आप सभी को पता है कि जैसे इसमें जो है परसेंटेज मांगा जाता है फिफ्टी परसेंट जनरल वालों का, जैसे जिनका फिफ्टी परसेंट नहीं है तो वो लोग पीजी कर लेते हैं। और पीजी जैसे जिन लोगों का चल रहा है तो वो लोग भी अपना जो है अपेयरिंग का ही डालेंगे, जो रिजल्ट आपका हो उसी को आप लोग डालिएगा। और जिनका जैसे ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट है, पोस्ट ग्रेजुएशन साथ साथ अभी कर रहे हैं, तो वो लोग ग्रेजुएशन के बेस से ही फॉर्म को डालेंगे, क्योंकि बाद में आपकी फिर काउंसलिंग में दिक्कत होगी। अगर वन ईयर का देखिए होता है तो डाल दीजिएगा पीजी के बेस से, नहीं तो आप लोग यूजी के बेस से ही डालिएगा। अभी तो कुछ क्लियर नहीं हुआ है कि होगा कि नहीं होगा, आज के न्यूज़ में भी कुछ क्लियर नहीं हुआ था। यहाँ पे देख सकते हैं परास्नातक की डिटेल आप लोग देख सकते हैं। एग्ज़ाम सेंटर इसका जो है हर ज़िले में होता है, हर ज़िले में आप लोग जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। विषय समूह में आप लोग अच्छे से ध्यान दीजिएगा, विषय समूह जो आपका हो आर्ट, साइंस, कॉमर्स, एग्रीकल्चर, उसे आप लोग अच्छे से भरिएगा। और जब आप लोग फॉर्म को भरिएगा, जो आपका फाइनल प्रिंट आउट निकले तो आप लोग उस प्रिंट आउट को दो चार कॉपी निकलवा के अच्छे से लिख रख लीजिएगा, क्योंकि जब तक आपका फिर एडमिशन नहीं हो जाता तब तक वो आपका प्रिंट आउट लगेगा। एडमिशन में भी लगता है, जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो आप लोग भरेंगे तो वो उसका प्रिंट आउट आपका जो है एडमिशन में लगेगा। इसके बावजूद कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। चैनल से आप लोग जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी यूपी बीएड की अपडेट है कि वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। Thank you so much.